राजस्थान की राजधानी जयपुर के विश्वकर्मा थाने इलाके में गुरुवार सुबह एक मकान में आग लगने से भीषण हादसा हो गया, जिसमें एक ही परिवार के पांच लोगों की जिंदा जलने से मौत हो गई, जबकि कुछ लोग घायल हो गए जिन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने भी इस घटना पर अपनी संवेदना व्यक्त की है। सीएम भजनलाल शर्मा ने एक्स पर लिखा, जयपुर के विश्वकर्मा में भीषण आग की चपेट में आने से पांच नागरिकों की असामयिक निधन का समाचार हृदय विदारक है। परमपिता परमात्मा से दिवंगत आत्माओं को अपने श्री चरणों में स्थान व परिजनों को यह वज्रपात सहन करने की शक्ति देने तथा घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना करता हूँ। घायलों को समुचित उपचार सुविधा उपलब्ध कराने हेतु निर्देश भी दिए गए हैं। मरने वालों में तीन बच्चे और उनके माता-पिता शामिल हैं। आग लगने के कारणों का अभी भी स्पष्ट पता नहीं चला है, लेकिन प्रथम दृश्यता से सिलेंडर की वजह से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। बताया जा रहा है कि जब तक फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंची, तब तक आग भीषण रूप ले चुकी थी। इस कारण आग पर काबू पाए जाने से पहले ही पांच लोग जिंदा जल गए और उनकी मौके पर ही मौत हो गई। यादव मार्केट के पास हुई इस घटना की जांच के लिए अब फॉरेंसिक टीम को बुलाया गया है। जांच के बाद ही हादसे के कारण का खुलासा हो पाएगा। वहीं पांचों लोगों के शव को अस्पताल की मोर्चरी में पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया जा रहा है।